हेलो दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो में हम लोग इन टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं। अगर आपके मन में इन टॉपिक्स से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखनी चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको Literature के बारे में थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ। तो Literature को नॉर्मली दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, prose और poetry। अब prose के बारे में हम जानते हैं कि इसका जो ग्रामेटिकली सेंटेंस होता है वो काफ़ी करेक्ट होता है और जैसे हम लोग बोलते हैं ठीक वो ऐसे ही सेंटेंसेज का इसमें यूज किया जाता है। लेकिन poetry के साथ ऐसी बात नहीं है। Poetry में राइम, रिदम, मीटर ये सारी बातों का ध्यान रखा जाता है और उसमें ग्रामेटिकली सेंटेंस करेक्ट हो ऐसा कंपलसरी नहीं है। अब जब हम लोग prose पे आते हैं तो prose को फिर दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, prose और drama। फिर क्वेश्चन आता है कि ऐसी क्या बात है कि हमने prose और drama को अलग-अलग कैटेगरीज में रखा है। देखिए, prose और drama में जो सेंटेंसेज का यूज होता है दोनों ही ग्रामेटिकली करेक्ट होता है और जैसे हम लोग बोलते हैं ठीक वैसे ही नॉर्मल सेंटेंसेज का यूज किया जाता है दोनों जगहों पे। लेकिन दोनों के राइटिंग्स का जो पर्पस है, जो इंटेंशन है लिखने के पीछे, वो इन दोनों को अलग कैटेगरीज में डिवाइड करता है। जैसे prose लिखा जाता है पढ़ने के उद्देश्य से, लेकिन drama जो होता है उसका एक स्क्रिप्ट तैयार किया जाता है ताकि उसके बेसिस पे स्टेज पे एक्टिंग किया जा सके। तो prose लिखने के पीछे का इंटेंशन होता है पढ़ा जाना और drama लिखने के पीछे का इंटेंशन होता है देखा जाना। इस तरह से हम लोगों ने इन तीनों को अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया है ताकि आप लोगों को समझने में काफ़ी आसानी हो। तो आज हम लोग prose के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो prose के बारे में आप लोग ये समझ चुके हो कि इसमें नॉर्मल सेंटेंसेस का यूज होता है जैसे हम लोग बोलते हैं, और ये सेंटेंसेज ग्रामेटिकली करेक्ट होती हैं। अब prose को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, fiction और non fiction. इसके अलावा भी कुछ कैटेगरीज हैं जैसे कि हीरोइक prose हो गया, prose पोएम हो गया, इन कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, बट इन सब का ज़्यादा यूज नहीं है, इसलिए इन टर्म्स को हम लोग अलग से समझेंगे दूसरे वीडियो में। फिलहाल हम लोग fiction और non fiction के बारे में बहुत सारे डाउट्स को क्लियर कर लेते हैं। अब fiction हो गया जो कि इमेजिनेशन पे बेस्ड होता है, यानी कि कल्पना की दुनिया का कोई एक हिस्सा हो, और non fiction जो होता है वो हमारे रियल थॉट्स पे बेस्ड होता है, यानी कि जो ट्रूथ पे बेस्ड होता है, रियलिटी पे। तो fiction में अगर हम लोग देखें तो fiction को फिर लगभग पांच कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, जैसे फ्लैक्स fiction हो गया, short story हो गई, नॉवेलिट हो गया, novella हो गया, novel हो गया। अब ये पांचों फॉर्म्स जो हैं इन सभी का लगभग एक ही यूज है, वो है स्टोरी राइटिंग। अगर हम लोग इन पांचों फॉर्म्स के एलिमेंट्स को देखें तो वो लगभग सेम ही होंगे। इन सभी में कैरेक्टर्स होगा, प्लॉट होगा, सेटिंग होगा, पॉइंट ऑफ व्यू होगा, यानी कि जो एलिमेंट्स हैं वो ऑलमोस्ट सेम होंगे सभी में। लेकिन एक चीज़ है जो इन सभी को अलग बनाती है, वो है इन सभी का साइज। सभी में स्टोरी ही तो लिखा जाएगा, लेकिन स्टोरी का लेंथ क्या होगा उसके हिसाब से इन पांचों टर्म्स को अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है। जैसे फ्लैश fiction का जो वर्ड लिमिट होता है वो होता है वन थाउजेंड से कम। उसी तरह short story का होता है वन थाउजेंड से लेके एट थाउजेंड के बीच। नॉवेलेट का होता है एट थाउजेंड से ट्वेंटी थाउजेंड तक और novella का होता है ट्वेंटी से लेके फिफ्टी थाउजेंड तक। अब novel का हो जाता है फिफ्टी थाउजेंड से ऊपर। इस तरह से वर्ड्स लिमिट के हिसाब से इन सभी को अलग-अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, लेकिन इन सभी में लिखा जाना है स्टोरी ही। अब हम लोग समझ चुके हैं कि ये पांचों जो है ये fiction का हिस्सा है, यानी कि इमेजिनेशन पे बेस्ड स्टोरी का हिस्सा है। अब हम लोग समझते हैं non fiction क्या है और इसको किस कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता है। तो non fiction होता है जो इमेजिनेशन पे बेस्ड ना हो, जिसमें फुल्ली रियलिटी हो। तो जैसे कि इसको हम कुछ कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। एंड आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस किया होगा कि हमारे वीडियो का टाइटल है types of prose. अब आप लोग एक चीज़ सोचिए कि हमने forms of prose क्यों नहीं लिखा, Genres of prose क्यों नहीं लिखा। देखिए नॉर्मली होता क्या है कि फॉर्म्स और जॉनर के हिसाब से डिवाइड करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। नॉर्मली इन दोनों को साथ में लेके ही किसी भी कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है किसी भी टर्म को। जैसे prose को हम लोग डिवाइड करते हैं तो फॉर्म और जॉनर के हिसाब से इसको कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं और दोनों लगभग एक साथ ही चलती है। जैसे novel, novella, नॉवेलेट, ये सारे फॉर्म्स हो गए। बट जब हम लोग non fiction में आएंगे तो इसको essay, biography, autobiography, blog, article, इन सब कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता है। लेकिन इन सभी में सिर्फ फॉर्म्स हो ऐसा हम लोग नहीं कह सकते, क्योंकि biography, autobiography जो है ये जॉनर होता है, ना कि फॉर्म्स होता है। लेकिन इन सभी टर्म्स का यूज किया जाता है, तो ऐसा हम लोग बिल्कुल भी नहीं कह सकते कि हमेशा फॉर्म्स का ही यूज होगा। अगर आप लोगों के मन में फॉर्म्स और जॉनर से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आई बटन पे क्लिक करके आप लोग फॉर्म और जॉनर के बीच के डिफरेंस को समझ सकते हो। तो non fiction का सबसे पहला जो है वो है एसे। अब एसे राइटिंग का मेन पर्पस होता है किसी भी टॉपिक के ऊपर कम से कम वर्ड्स में ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशंस देना, अपने पॉइंट ऑफ व्यू को रखना, अपने आइडियाज़ को रखना और किसी भी टॉपिक को लेके आप कितना ज़्यादा से ज़्यादा अपने आइडियाज़ को, अपने थॉट्स को रख सकते हो उस टॉपिक से रिलेटेड, ये एसे का मेन पर्पस होता है। अब दूसरा टर्म जो है autobiography. जैसे कि मेरे लाइफ में मेरे जन्म से लेके अभी तक जो जो इंसिडेंट्स हुए हैं उस पर अगर मैं कोई बुक लिखूं तो उसे autobiography कहा जाएगा। और वही कोई अगर मेरे लाइफ पे दूसरा कोई बंदा अगर बुक लिखता है तो उसे biography कहा जाएगा। अब इसी में एक टर्म आता है memoir. ये क्या होता है कि जैसे आपने अपने लाइफ से रिलेटेड कोई एक इंसिडेंट लिया और उसके बारे में लिखा तो ये हो जाता है memoir. जैसे कमला दास ने अपने autobiography को लिखने से पहले memoir ही लिखी थी और इसे मैगजीन में पब्लिश करवाया करती थी। उन्होंने अपने लाइफ के 50 इंसिडेंट्स को लिया और उसको वन बाय वन पब्लिश करवाया, जिसको कि हम लोग memoir के नाम से जानते हैं। और उन्हीं 50 इंसिडेंट्स को एक साथ लाके उन्होंने अपने बुक में लिखा और उसे autobiography का नाम दिया। यहाँ पे अब एक कन्फ्यूजन आता है कि autobiography और ऑटोबायोग्राफिकल novel, इन दोनों में क्या डिफरेंस है। तो autobiography जो होता है ये फुल्ली नॉन फिक्शनल होता है, यानी कि इसमें इमेजिनेशन से कुछ भी नहीं दिया जाता। लेकिन जो ऑटोबायोग्राफिकल novel है ये novel का एक जॉनर हो जाता है, जिसमें कुछ, जिसमें कैरेक्टर्स तो आप रियलिटी से लेते हो, लेकिन उसका जो सेटिंग आप करते हो, उसके बारे में जो आप बताते हो वो सारा फिक्शनल आप रखते हो। जैसे डेविड कॉपरफील्ड, चार्ल्स डिकेंस ने अपने लाइफ से कुछ इंसिडेंट्स लिया, कुछ कैरेक्टर्स लिया और उससे उन्होंने अपना एक पूरा फिक्शनल novel लिखा, जिसको कि हम लोग ऑटोबायोग्राफिकल novel कहते हैं। यानी कि बोल तो रहे हो आप सही बंदे के बारे में, लेकिन आप जो बोल रहे हो वो सही नहीं है, वो फुल्ली फिक्शनल है। इसी तरह से एक और टर्म आता है ब्लॉग, जिसको कि नॉर्मली आजकल ब्लॉगिंग बोला जाता है, ब्लॉगिंग करना। तो ब्लॉग क्या होता है, जैसे आप किसी भी चीज़ के बारे में बहुत जानते हो, जैसे आप बहुत ट्रैवल करते हो, आप खाना बनाने में अच्छा हो या फिर डांसिंग में हो, तो आप इस टॉपिक्स पे अपने ब्लॉग्स को लिखते हो। जैसे आप मान लेते हैं आप बहुत सारे ट्रैवल करते हो, जैसे आपने पेरिस गया, लंदन गया, आप घूम के आए हो, अब वहाँ के बारे में आप, आप अपने पॉइंट ऑफ व्यू को रखते हो, वहाँ आपको किस किस टाइप की डिफ़िकल्टीज का सामना करना पड़ा, वहाँ जाने से पहले क्या क्या प्रिपरेशन करनी चाहिए और वहाँ पे आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा, ये सारी बातों को आप अपने ब्लॉग में लिख सकते हो। जैसे ट्रैवल लॉग, इसका काफ़ी प्रचलन हुआ करता है और इसमें इन्हीं सारी बातों को लिखा जाता है। तो ट्रैवल लॉग को हम लोग ब्लॉग का सब जॉनर कह सकते हैं। लेकिन ब्लॉग जो है वो बस ट्रैवल के बारे में ना होकर और भी चीज़ों के बारे में हो सकता है, जैसे कुकिंग, डांसिंग, सिंगिंग, इन सारी बातों के बारे में भी ब्लॉग हो सकती है। इसी तरह से एक और चीज़ आती है आर्टिकल। एसे और आर्टिकल में काफ़ी कन्फ्यूजन रहता है हमेशा, लेकिन इन दोनों का पर्पस थोड़ा अलग-अलग है।
एसे का पर्पस होता है अपने आइडियाज़ को क्लियरली रखना, अपने थॉट्स को क्लियरली रखना, अपने पॉइंट ऑफ व्यू को सामने वाले को समझाना और किसी भी टॉपिक पर ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देना और ज़्यादा से ज़्यादा आप कितना बियॉन्ड सोच सकते हो ये बताना। लेकिन आर्टिकल का पर्पस होता है किसी भी न्यूज़पेपर या फिर मैगजीन वगैरह में छपना। आर्टिकल में अपने आइडियाज़ को डायरेक्टली नहीं रखा जाता, बल्कि एक कोशिश किया जाता है कि जो इंसिडेंट हुआ है उससे रिलेटेड जो भी फैक्ट्स हैं उन सभी फैक्ट्स को एक साथ लाके आपके सामने रखे और फिर आप अपने सोच के हिसाब से उससे रिलेटेड कोई भी डिसीजन ले पाओ, जो कि नॉर्मली न्यूज़पेपर्स वगैरह में किया जाता है। हो सकता है मैं इन सारे टॉपिक्स में किसी को मिस कर रहा हूँ या फिर मैंने उसे जानबूझ के छोड़ा है क्योंकि मुझे लगा होगा वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। अगर आपके मन में ऐसी कोई टॉपिक हो तो हमें ज़रूर बताएं। लेकिन एक चीज़ और है जो मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा। जैसे मैं स्टार्टिंग में काफ़ी कंफ्यूज रहा करता था कि अगर कोई स्टोरी पूरी non fiction पे बेस्ड है, यानी कि फुल्ली रियलिटी पे है, उतना इंटरेस्टिंग अगर कोई इंसिडेंट हो गया जो कि फुल्ली रियलिटी है, non fiction है, तो क्या वो नॉन फिक्शनल short story हो पाएगी? क्योंकि non fiction में तो ऐसा कोई कैटेगरीज ही नहीं है short story novel का। तो मैं कहूँगा वो बिल्कुल हो पाएगी। नॉर्मली क्या होता है कि जब हम लोग कोई स्टोरी लिखते हैं तो वो non fiction से हम कैरेक्टर लेते हैं, कैरेक्टर तो रियलिटी से लेते हैं, लेकिन उसका जो सेटिंग वगैरह करते हैं वो पूरा फिक्शनल कर देते हैं, जिससे कि वो फिक्शनल short story हो जाता है। लेकिन अगर आपके पास ऐसी कोई पूरी नॉन फिक्शनल स्टोरी हो तो वो बिल्कुल non fiction की short story हो जाती है। लेकिन उसके लिए आपको पूरी एक डेटा देनी होगी, आपको पूरा एक प्रूफ देना होगा कि ये कैसे नॉन फिक्शनल है, इसलिए नॉर्मली इसे fiction में ही रखा जाता है। लेकिन अगर आपके पास अगर पूरी कोई non fiction हो तो वो बिल्कुल non fictional short story novella वगैरह हो सकती है। I hope मैं आपके मन के सारे डाउट्स को क्लियर कर पाया होऊंगा prose से रिलेटेड। तो हमारी ये वीडियो यहीं पे समाप्त होती है। हम लोग मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम लोग types of poetry पे डिस्कस करेंगे।